Hello friends, क्या आपको बच्चेदानी के रास्ते से यानी वजाइना से गंदा पानी यानी कि ब्लड मिक्स डिस्चार्ज टाइप आ रहा है, महीना ज़्यादा भारी आ रहा है, या आपको थोड़ा बदबूदार पानी आ रहा है, या आपको पेट के अंदर क्रैम्प्स आ रहे हैं, तो हो सकता है कि आपको बच्चेदानी के अंदर कोई मांस बढ़ गया हो जिसको कि हम लोग पॉलिप बोलते हैं, तो एंडोसर्वाइकल पॉलिप की समस्या हो सकती है। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपसे एंडोसर्वाइकल पॉलिप के बारे में बात करने जा रही हूँ। एंडोसर्वाइकल पॉलिप जो बच्चेदानी का मुंह होता है, सर्विक्स, जिसको कि गर्भाशय ग्रीवा भी बोलते हैं, तो वहाँ से जब अंदर का लेयर का ग्रोथ एक्स्ट्रा हो जाता है और ग्रोथ कई बार इग्नोर्ड हो जाता है, यानी हमने ध्यान नहीं दिया, हमने सोनोग्राफी नहीं कराई या हमें पता नहीं चला, तो बढ़ते बढ़ते वजाइना के अंदर भी आ जाती है। तो इस तरीके से एक पॉलीपॉइडल मास बन जाता है जिसको कि पॉलिप कहते हैं। और जब ये पॉलिप सर्विक्स से निकलता है तो इसको सर्वाइकल पॉलिप कहते हैं, या फिर जब ये बच्चेदानी के अंदर से आता है कई बार तो उसको एंडोमेट्रियल पॉलिप कहते हैं, जब ऊपर से निकलता है तो। अब आपके दिमाग में ये सवाल आएगा कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपको पॉलिप या एंडोसर्वाइकल पॉलिप या एंडोमेट्रियल पॉलिप बन गया है। तो यदि आपको लगता है कि आपको गंदा पानी जा रहा है, ब्लड मिक्स डिस्चार्ज आ रहा है, या आपको चिपचिपा पानी आ रहा है, या आपको क्रैम्प्स आ रहे हैं पेट के अंदर, या आपको महीना भारी आ रहा है, या आपको कुछ एबनॉर्मलिटी यानी कि पेडू के अंदर भारीपन लग रहा है, तो ये सारे सिम्टम ये इग्नोर करते हैं कि हो सकता है आपको एंडोसर्वाइकल पॉलिप हो। तो अगर आपको लगता है कि ये सिम्टम्स हैं तो आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। डॉक्टर के पास जाएंगे तो डॉक्टर आपको काउच पर लिटा के एग्जामिन करते हैं, और जिसको कि पर स्पेकुलम एग्जामिनेशन बोलते हैं, जिसके थ्रू जब बच्चेदानी के मुंह को हम लोग देखते हैं तो हमें पता चलता है कि उसके अंदर से कोई मांस बढ़ के या कोई ग्रोथ बाहर तो नहीं आ रही है, ऐसा लगता है तो फिर सोनोग्राफी की जाती है। और सोनोग्राफी से पहले एक ज़रूरी टेस्ट होता है जिसको कि पैप स्मीयर के नाम से जानते हैं। पैप स्मीयर बहुत ज़रूरी टेस्ट होता है जो हर महिला को हर तीन साल में एक बार कराना चाहिए, जिससे कि बच्चेदानी के मुंह के कैंसर की जांच होती है। और कई बार ये जो पॉलिप बढ़कर आया है, कई बार हो सकता है कि वो कैंसर का कोई रूप हो, तो इसलिए जांच होना बहुत ज़रूरी है। तो ये जो जांच होती है पैप स्मीयर सबसे पहले होती है, यानी कि सोनोग्राफी और कोई टेस्ट इसके बाद में होते हैं। जब भी आपको डॉक्टर काउच पर लिटा कर जब नीचे एग्जामिन करते हैं तो सबसे पहले पैप स्मीयर टेस्ट होता है, उसके बाद ही आपकी सोनोग्राफी करवानी चाहिए। तो जब सोनोग्राफी करते हैं तो हमें ये पता चल पाएगा कि ये जो हमें जो मांस दिख रहा है या पॉलिप दिख रहा है उसका ओरिजिन कहाँ से है, यानी कि बच्चेदानी के सर्विक्स से है, एंडोमेट्रियम से या अंदर कहीं और से आ रहा है, तो उसका ओरिजिन हमें पता चलता है। तो जब ओरिजिन उसका पता चलेगा तो उसके हिसाब से इसका ट्रीटमेंट भी प्लान किया जाएगा। तो जब भी आपको लगता है कि इस तरह की कोई ग्रोथ है या कोई मांस बढ़ गया है तो ये शक ज़रूर जाता है कि कहीं कैंसर की तो कोई संभावना नहीं है। हमेशा उसकी जांच बहुत ज़रूरी है। और यदि आपको डॉक्टर बताते हैं कि आपको पॉलिप है तो डेफिनेटली उसका ट्रीटमेंट भी करवाना चाहिए। जब भी पॉलिप बन जाता है तो उसका एक ही ट्रीटमेंट होता है कि उसको दूरबीन डालकर उसको बेस से उसे कट करके निकाल लिया जाता है। कई बार आ, कुछ लोगों को बच्चेदानी निकालने की सलाह भी दी जाती है। लेकिन यदि आपकी उम्र कम है और आपको लगता है कि अभी आप बच्चेदानी निकलवाने के लिए मेंटली रूप से तैयार नहीं हैं, और वैसे भी अगर बच्चेदानी बाकी तरह से हेल्दी है, सिर्फ पॉलिप का प्रॉब्लम है, तो डेफिनेटली उसमें दूरबीन डालकर बच्चेदानी के रास्ते से ही पॉलिप को निकाला जा सकता है, पूरी बच्चेदानी निकालने की ज़रूरत नहीं है। हमारे पास कई बार पेशेंट आते हैं जो ये कहते हैं कि उन्हें सलाह दी गई कि आप पूरी बच्चेदानी निकलवा दीजिए, बट ये ज़रूरी नहीं है कि आपको बच्चेदानी निकलवानी पड़े, सिर्फ पॉलिप निकालने से काम चल जाएगा, क्योंकि बीमारी सिर्फ इतनी है तो जब भी बीमारी निकाल देंगे तो ऑटोमेटिकली आपके सिम्टम्स भी ठीक हो जाएंगे। तो ये बहुत सिंपल सा सीधा प्रोसीजर है जिसमें पूरे शरीर को सुन करने की ज़रूरत नहीं होती, केवल निचला भाग सुन किया जाता है और दूरबीन डालकर नीचे से इसको निकाल लिया जाता है, जिसको कि हिस्टेरोस्कोपिक पॉलीपेक्टमी बोला जाता है। और चार से पाँच घंटे के बाद आपको अस्पताल से छुट्टी भी मिल जाती है। तो it is a day care procedure, इसमें कोई चीरफाड़ टाका पट्टी कुछ नहीं होता है, आराम से इसका इलाज हो जाता है और जड़ से इसको काट के हटा दिया जाता है और बाद में इसकी बायोप्सी भेजी जाती है, जिससे ये पता चल पाता है कि ये कैंसर है या कुछ और है। नाइन्टी परसेंट तो कैंसर नहीं होता है, बट डेफिनेटली अगर प्रॉब्लम हो तो उसका भी इलाज संभव है। एक बार जब पॉलिप आपके शरीर से निकल जाता है तो उसके बाद में एक रिपीट सोनोग्राफी कराई जा सकती है दस से पंद्रह दिन के बाद, ये देखने के लिए कि बाकी सब कुछ सही है अंदर। और जब सोनोग्राफी हो जाती है, सब कुछ सही है, तो डेफिनेटली आज की तारीख में तो कोई बीमारी नहीं रह जाएगी, लेकिन डेफिनेटली बीमारी दोबारा बन सकती है। तो अपनी जांच आप फ्यूचर में कराते रहिए। अगर आपको लगता है कि ये सिम्टम्स रिपीट हो रहे हैं तो दोबारा सोनोग्राफी आप तीन से छः महीने के बाद करा सकते हैं। और कई बार इसमें अगर आपका उम्र हो गया है, जैसे कि चालीस प्लस है और आपको बच्चे और नहीं चाहिए, तो एक प्रकार का दवाई वाला आई you C D यानी कि कॉपर टी जैसा डिवाइस आता है जो बच्चेदानी के अंदर फिट कर देते हैं, जिससे कि अंदर का लेयर का ग्रोथ नहीं होता है और ये पॉलिप बनने की समस्या बार-बार नहीं होती है। इसमें जो दवाई होती है, दवाई इसमें प्रोजेस्ट्रॉन होता है, जो प्रोजेस्ट्रॉन होता है वो अंदर के लेयर को ग्रोथ नहीं करने देता, जिसकी वजह से पॉलिप बनने की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाती है। तो ये एक तरीके से परमानेंट सोल्यूशन हो जाता है, बिना बच्चेदानी निकाले कि पॉलिप निकाल दिया हमने दूरबीन डालकर, उसके बाद में हमने ये जो प्रोजेस्ट्रॉन वाला आई you C D है वो अंदर बच्चेदानी के अंदर फिट कर दिया, तो डेफिनेटली आपके धीरे-धीरे महीने आना कम हो जाते हैं, महीने आना बंद भी हो जाते हैं और आपको दोबारा पॉलिप बनने की समस्या भी नहीं होती है। तो मैं समझती हूँ ये जानकारी आपके लिए लाभदायक रही होगी। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।